हाय, वेलकम बैक। तो आज सर्वे का हम थर्ड पार्ट स्टार्ट कर रहे हैं और सर्वे में नंबर ऑफ क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा हैं, तो मैंने अभी इस वीडियो और आगे की वीडियो में एक वीडियो में ट्वेंटी नंबर ऑफ क्वेश्चंस लिए हैं, तो इसमें हम थर्टी वन से लेकर फिफ्टी तक कवर करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन थर्टी वन है कि चेन सर्वे में फील्ड वर्क होता है वो किस तक लिमिटेड होता है, लीनियर मेजरमेंट या एंगुलर मेजरमेंट या दोनों। तो चेन सर्वेइंग में हम कोई ऐसी डिवाइस नहीं यूज करते हैं जिससे हम एंगल मेजर कर पाएँ, हम जस्ट लीनियर मेजरमेंट करते हैं और स्टाफ वगैरह की हेल्प से परपेंडिकुलर ऑफसेट सेट करते हैं। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा option A, only linear measurement. Next question thirty two में पूछा है कि चेन सर्वेइंग में जो चेक लाइंस होती हैं, जिनको हम प्रूफ लाइंस भी बोलते हैं, वो क्यों रिक्वायर्ड है। तो जैसे कि ये ग्राउंड है, इसमें ये वाला एरिया है जो कि हमें स्टडी करना है, सर्वे करना है। तो हमने इस एरिया का मैप प्रिपेयर किया और ये इस एरिया का मैप बना। यहाँ पे ये वाली जो लाइंस हैं ये सर्वे लाइंस हैं। अब हम चेक करना चाहते हैं कि हमारा मैप है वो एक्यूरेट बना है कि नहीं बना है। तो हम क्या कर सकते हैं कि हम मैप में ये डिस्टेंस मेजर करें, ये वाले डिस्टेंस मेजर करें और जो भी स्केल हमने यूज की है उसकी हेल्प से हम कन्वर्ट कर लें कि ग्राउंड में ये डिस्टेंस कितनी होगी, और उसके बाद उस डिस्टेंस को हम कंपेयर करें एक्चुअल में ग्राउंड में जो डिस्टेंस आ रही है उससे। अगर ये दोनों सेम आ रही हैं इट मीन्स हमारा मैप है वो एक्यूरेट बना हुआ है। अगर मैप सही नहीं बना होगा तो फिर मैप के कॉरस्पॉन्डिंग जो ये डिस्टेंस आ रही है और एक्चुअल में आ रही है वो दोनों डिफरेंट होंगी। तो इसलिए यहाँ पे आंसर हो जाएगा option C, accuracy of the survey work check करने के लिए, इंडिकेट करने के लिए चेक लाइंस का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री, यहाँ पे पूछा है कि वेल कंडीशन जो ट्रायंगल है उसका एंगल किससे कम नहीं होना चाहिए। तो पहले हम डिस्कस करते हैं कि होता क्या है वेल कंडीशन ट्रायंगल। जैसे कि ये एरिया है यहाँ पे जिसका हमें सर्वे करना है और इस एरिया के को हमने छोटे छोटे ट्रायंगल्स में डिवाइड कर लिया। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक साइड जैसे हमने मेजर कर ली और ये एंगल मेजर कर लिया, तो इतनी इंफॉर्मेशन सफिशिएंट है इस ट्रायंगल को प्लॉट करने के लिए। अब यहाँ पे अगर एंगल को मेजर करने में कोई एरर आ रही है तो एरर साइड्स में भी आएगी। तो हम चाहते हैं कि वो एरर जो थीटा को मेजर करने में आ रही है वो एरर मिनिमम हो। उस एरर को मिनिमम करने के लिए हम एक फंक्शन लिखते हैं कि टोटल जो एरर आ रही है वो क्या है, और उस फंक्शन से हमें ये पता चलता है कि अगर ये मिनिमम है, ये expression cot square A plus cot square two A, यहाँ पे ये एंगल जो थीटा है इसी को इसने ए लिख दिया है, एंगल दोनों सेम है, तो ये मिनिमम होगा। अगर इस एक्सप्रेशन की वैल्यू मिनिमम होगी तो एरर है वो मिनिमम होगी। एक्सप्रेशन याद रखने की जरूरत नहीं है, मैं जस्ट एक्सप्लेन कर रही हूँ कि है क्या इसके पीछे का कंसेप्ट।
तो ये मिनिमम होगा। अब इसको मिनिमम करने के लिए हम क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएट करके जीरो करते थे किसी भी फंक्शन का मिनिमम निकालने के लिए। तो इसको जब हम डिफ्रेंशिएट करके जीरो करते हैं तो हमारा थीटा जो निकल के आता है वो है 56 डिग्री 14 मिनट। ये वैल्यू आपको याद रखनी है। तो एग्जैक्टली तो कंडीशन वेल कंडीशन ट्रायंगल की ये है कि अगर एंगल इतने हुए, ये दोनों एंगल 56 डिग्री 14 मिनट हुए, तो उस केस में एरर होगी वो मिनिमम होगी। लेकिन ये एक आइडियल वैल्यू है और एग्जैक्टली पॉसिबल नहीं है कि आप फील्ड में इतना पॉइंट इस हिसाब से डिसाइड करो कि इतना डिग्री का एंगल मिल जाए। तो एक जनरल गाइडलाइंस दे दी गई कि ठीक है इतना तो पॉसिबल नहीं है कि एग्जैक्टली इतना एंगल वहां पे हो, बट इससे बहुत ही कम और बहुत ही ज्यादा नहीं होना चाहिए। और वो जो गाइडलाइन दी वो ऐसे दी गई कि थीटा है वो थर्टी से कम नहीं होना चाहिए और थीटा सॉरी थर्टी से ज्यादा होना चाहिए और वन ट्वेंटी से कम होना चाहिए। तो ये दो वैल्यू यहाँ पे दे दी गई कि जब भी हम फील्ड में सर्वे करते हैं तो हम एंगल इस टाइप से लेते हैं कि वो थर्टी से कम ना हो और वन ट्वेंटी से ज्यादा ना हो, तो उस केस में हमारा ट्रायंगल होगा उसमें एरर होगी वो काफी कम हो जाएगी। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन में हमसे सिर्फ इतना पूछा कि इससे लेस नहीं होना चाहिए, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। आपको याद रखना है ये वैल्यू और ये दोनों वैल्यू और क्या होता है बस इतना पता रखना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी फोर। क्वेश्चन थर्टी फोर में पूछा है कि एक्यूरेसी होती है जो मेजरमेंट में चैन सर्वेइंग में वो किस पे डिपेंड नहीं करती है। तो लेंथ ऑफ द ऑफसेट पे डिपेंड करेगी। जैसे कि ये सर्वे लाइन है और यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्ट्स हैं उनको हमें अपने मैप पे प्लॉट करना है, तो ये वाले डिस्टेंसेस हम मेजर करते हैं और इसको बोला जाता है ऑफसेट। तो अगर लेंथ ज्यादा है तो एरर जो है मेजरमेंट की वो बढ़ने के चांसेस रहते हैं। तो लेंथ ऑफ ऑफसेट पे डिपेंड करती है एक्यूरेसी कितना, अगर कम डिस्टेंस है तो ज्यादा एक्यूरेटली हम मेजर करते हैं, अगर डिस्टेंस बढ़ती है तो ऑब्वियसली एरर भी बढ़ती है। बी में बोला है स्केल ऑफ द प्लॉटिंग। क्या होता है मैप में जो एरर अलाउड होती है वो होती है two point five M M. Mostly allowed है कि पॉइंट टू फाइव एम एम तक की एरर अगर मैप में है तो एक्सेप्टेबल है। अब कोई हमने मैप लिया है जिसकी स्केल है कि मैप में वन सेंटीमीटर रिप्रेजेंट कर रहा है फील्ड का टू मीटर, तो हमें निकालना है पॉइंट टू फाइव एम एम की जो एरर है मैप में अलाउड है उसके कॉरेस्पॉन्डिंग ग्राउंड में कितना एरर अलाउड है। तो पॉइंट टू फाइव को पहले तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे, फिर वन सेंटीमीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है टू मीटर, तो पॉइंट टू फाइव इतने सेंटीमीटर को रिप्रेजेंट करेगा point two five upon ten into two metre. जैसे वन सेंटीमीटर टू मीटर है तो टू सेंटीमीटर फोर मीटर होगा, तो टू मीटर से मल्टीप्लाई कर देंगे जितने भी सेंटीमीटर को ग्राउंड की डिस्टेंस में कन्वर्ट करना है। तो point two five upon ten into two metre.
और इसको जब सोल्व करेंगे तो आएगा पॉइंट जीरो फाइव मीटर, या हम इसको कह सकते हैं फाइव सेंटीमीटर। अब फाइव सेंटीमीटर जो ग्राउंड पे है वो इतने एक्यूरेसी हमें मेजर करना चाहिए। जब आप ग्राउंड में मेजर कर रहे हो डिस्टेंसेस तो उसकी एक्यूरेसी होनी चाहिए कि फाइव सेंटीमीटर तक हम उसको मेजर करें। जैसे उसकी रीडिंग ऐसी आनी चाहिए, जैसे सेंटीमीटर में मेजर कर रहे हो तो फोर्टी फाइव, फिफ्टी, फिफ्टी फाइव इस टाइप से। ऐसा नहीं है कि आपका जो स्केल है उसमें सिर्फ फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटी ऐसा ही अवेलेबल है रीडिंग। फाइव सेंटीमीटर की लिस्ट काउंट तक, तो फाइव सेंटीमीटर की एक्यूरेसी तक हमें मेजर करना है। तो स्केल ऑफ द प्लॉटिंग का भी रोल होता है। इंपॉर्टेंस ऑफ फीचर भी ऑब्वियसली इंपॉर्टेंस रखता है कि अगर कोई फीचर ज्यादा इंपॉर्टेंट तो हम उसको ज्यादा एक्यूरेसी से मेजर करते हैं, कोई उतना इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए तो हम उसको थोड़ा रफली मेजर करते हैं। General layout of the chain lines पे डिपेंड नहीं करता है। लेआउट अब पर्सन कोई भी सर्वे कर रहा है वो अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकता है, उससे एक्यूरेसी नहीं अफेक्ट होगी। तो यहाँ पे आंसर होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, general layout of the chain lines. Next question है थर्टी फाइव। यहाँ पे पूछा है कि limiting length of an offset होती है वो किस पे डिपेंड करती है। तो पहले तो लिमिटिंग लेंथ ऑफ ऑफसेट होती है वो maximum allowable length of an offset होती है। हम बहुत ज्यादा लेंथ का ऑफसेट नहीं अलाउ करते क्योंकि उसमें फिर एरर ज्यादा आएगी। तो कितना लेंथ तक का ऑफसेट हम अलाउ करते हैं ये डिपेंड करता है कि हम कितना एक्यूरेटली वर्क करना चाहते हैं। अब कहीं पे अगर बहुत ही ज्यादा लेंथ का ऑफसेट आ रहा है तो ऐसा नहीं है कि हम ऑफसेट लेंगे नहीं, वो इंपॉर्टेंट फीचर है, हम उसको मार्क करेंगे, बट उसके लिए हम सब्सिडरी सर्वे लाइन को ऐसे पास करा सकते हैं कि वो उस ऑब्जेक्ट के पास से निकले और जो लेंथ ऑफ ऑफसेट है वो कम हो जाए। तो सबसे इंपॉर्टेंट तो ये है कि ये डिपेंड करता है एक्यूरेसी ऑफ द वर्क पे। अगर ज्यादा एक्यूरेट वर्क है तो लिमिटिंग लेंथ ऑफ ऑफसेट हम और कम कर देते हैं ताकि एरर हमारी कम से कम आए। बी में बोला है methods of setting out perpendiculars. जो परपेंडिकुलर हम मार्क करते हैं ऑप्टिकल स्क्वायर से कर सकते हैं, क्रॉस स्टाफ से कर सकते हैं। तो ये डिफरेंट मेथड्स पे डिपेंड करेगी उसकी एक्यूरेसी। जैसे कि ये पॉइंट पी है ग्राउंड पे और इसको मार्क किया तो परपेंडिकुलर ढंग से नहीं बन पाई, उसमें एरर आ गई एंगल ए की और परपेंडिकुलर है वो इस डायरेक्शन में मार्क कर दी गई यहाँ पे, क्योंकि इंस्ट्रूमेंट हमारा जो परपेंडिकुलर सेट करने वाला था उतना एक्यूरेट नहीं था और उसमें एरर आ गई। अब जितना ये एंगल ज्यादा होगा, एरर क्या है, एरर आई है, ये पी यहाँ पे होना था और यहाँ पे शिफ्ट हो गया तो इतनी एरर है। अगर ये एंगल ज्यादा हुआ तो उस केस में सेम लेंथ के लिए एरर आएगी वो और भी ज्यादा आएगी। तो कितना, कौन सा मेथड यूज कर, करते हैं परपेंडिकुलर सेट करने के लिए, ये अफेक्ट करता है कि एंगल कितना हम एक्यूरेटली मेजर करते हैं और ये अफेक्ट करता है टोटल लेंथ ऑफ एरर। तो इसलिए ये भी इंपॉर्टेंट फीचर है। सी में गिवन है स्केल ऑफ प्लॉटिंग। जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने डिस्कस किया कि एक लिमिट है एरर की जो कि मोस्टली मैप के लिए होती है point zero point two five M M होती है, कि मैप में point two five M M तक एरर है वो अलाउड है। अब ग्राउंड में कितनी एरर अलाउड है ये डिपेंड करेगा स्केल पे। जैसे कि हमने स्केल लिया है one centimetre is equal to four metre, तो पॉइंट टू फाइव एम एम के कॉरस्पॉन्डिंग कितना मीटर होगा, पहले तो हम उसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे और फिर वन के लिए फोर है तो इतने के लिए कितना होगा ये निकालने के इसको फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा वन मीटर। तो इस पर्टिकुलर स्केल के लिए वन मीटर की एरर अलाउड है, तो जो एरर अलाउड है वो डिपेंड कर रही है स्केल पे, और एरर अलाउड है वो डिपेंड वो अफेक्ट करती है लिमिटिंग लेंथ पे, लिमिटिंग लेंथ को अफेक्ट करती है। तो ऑप्शन सी जो है ये इस पे भी ये डिपेंड करता है स्केल ऑफ प्लॉटिंग के। ऑप्शन डी में गिवन है कि indefinite features to be surveyed, जितने फीचर हमें हमारे मैप पे मार्क करने हैं, जिनका सर्वे करना है, इस पे लिमिटिंग लेंथ ऑफ ऑफसेट नहीं मैटर करता है। ऐसा नहीं है कि हमें ज्यादा पॉइंट्स हम मार्क करने हैं, ज्यादा पॉइंट्स हमें अपने मैप पे प्लॉट करने हैं ऑब्जेक्ट्स, तो इसलिए हम दूर के ऑब्जेक्ट्स को छोड़ देंगे, ऐसा नहीं होता है। जो इंपॉर्टेंट हम उनको लेते हैं, तो फीचर्स कितने हैं उससे लिमिटिंग लेंथ नहीं अफेक्ट होती है। तो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स में पूछा है कि चैन सर्वेइंग कौन से टाइप के एरिया के लिए करते हैं। तो एक तो चैन सर्वेइंग के लिए ओपन ग्राउंड होना चाहिए और दूसरा स्मॉल एरियाज के लिए करते हैं, क्योंकि अगर कोई एरिया है फाइव किलोमीटर बाई फाइव किलोमीटर तो ऑब्वियसली आप चैन या twenty five kilometre by twenty five kilometre है तो चैन सर्वे वहां पे इफेक्टिव मेथड नहीं है, क्योंकि इतनी ज्यादा डिस्टेंस आप चैन से मेजर करोगे एरर बहुत ज्यादा आएगी, टाइम बहुत ज्यादा कंज्यूम होगा। तो स्मॉल एरियाज के लिए एक्सेप्टेबल है चैन सर्वेइंग यूज किया जाता है इसके लिए। और ओपन ग्राउंड होना चाहिए, जैसे कि ऑब्स्ट्रक्शन आ रहे हैं तो वहां पे फिर चैन सर्वेइंग में काफी प्रॉब्लम आएगी हमें। तो अगर ओपन ग्राउंड है तो हम चैन सर्वेइंग यूज करते हैं। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन। इसमें पूछा है कि ऑप्टिकल स्क्वायर के जो प्लेन मिरर्स होते हैं उनके बीच का एंगल कितना होता है। तो एक तो ऑप्टिकल स्क्वायर होता क्या और हम इसको क्यों यूज करते हैं, इसको हम यूज करते हैं परपेंडिकुलर सेट करने के लिए। जैसे कि ये सर्वे लाइन है, हमें इसमें कोई परपेंडिकुलर सेट करना है तो ये हम करते हैं ऑप्टिकल स्क्वायर की हेल्प से। इसका जो मैकेनिज्म होता है वो कुछ इस तरीके से होता है कि ये स्फेरिकल शेप का बना हुआ होता है, इसमें दो मिरर्स लगे होते हैं, एक मिरर यहाँ पे लगा हुआ है, दूसरा मिरर यहाँ पे लगा हुआ है, और इन दोनों मिरर्स के बीच का एंगल है ये 45 डिग्री है। अब ये वाली है, ये सर्वे लाइन है, हमें इसके इधर की साइड में एक परपेंडिकुलर सेट करना है। तो एक तो हम किसी को रेंजिंग रोड लेके यहाँ पे खड़ा करेंगे और इस यहाँ से देखेंगे कि वो रेंजिंग रोड दिखाई देने लग जाए, क्योंकि इसमें यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे स्लॉट है। तो अगर यहाँ पे है क्यू, कोई रेंजिंग रोड यहाँ पे ले गया तो पता है कि नहीं दिख रहा, तो यहाँ पे आ जाएगी रेंजिंग रोड। तो हमें क्यू पे रखी हुई रेंजिंग रोड दिख रही है, इट मीन्स ये स्ट्रेट लाइन है। अब हमें एक परपेंडिकुलर मार्क करना है। तो परपेंडिकुलर मार्क करने के लिए इसमें ऐसा मैकेनिज्म है कि इधर से अगर कोई रे जा रही है, ये रे जाके इस मिरर पे गिरेगी और इस मिरर पे गिरने के बाद ये पेंटेड है, इसके पीछे की साइड है वो पेंट की हुई है, इसके कारण ये इससे रिफ्लेक्ट हो जाएगी और रिफ्लेक्ट हो गई ये रे इधर की तरफ आएगी। इधर इसके सामने फिर से एक मिरर है, तो इस मिरर पे गिर के ये वापस से रिफ्लेक्ट हो जाएगी। और अब क्या हुआ है कि आई थी इस डायरेक्शन में और दोनों एंगल से रिफ्लेक्ट होने के बाद में इसकी डायरेक्शन हो गई ये। तो हुआ क्या कि दो जो मिरर हमने रखे हुए थे उन्होंने इस रे को 90 डिग्री से डाइवर्ट कर दिया, 90 डिग्री से डिफ्लेक्ट कर दिया इसको। अब यहाँ से दिखेंगे देखेंगे तो एक तो हमें क्यू पे जो रोड रखी हुई है वो दिखाई देगी और उसके साथ साथ हमें पी पे जो यहाँ पे जो रेंजिंग रोड रखी हुई है वो भी हमें इसके स्ट्रेट लाइन में ऐसे दिखाई देगी। नीचे क्यू बाकी रेंजिंग रोड है उसके ऊपर पी की रेंजिंग रोड है। और अगर आपको रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन इन टर्म्स में कंफ्यूजन है तो आप एक बार, मैंने एक ऑप्टिक्स का वीडियो बनाया हुआ है, उसमें मैंने ये सारे बेसिक्स कवर किए हुए हैं, जनरल साइंस से रिलेटेड है वो वीडियो, तो आप वो देख सकते हैं। मैंने उसका वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। तो अब यहाँ पे एक तो ये भी डाउट आ सकता है कि इस मिरर से ये वाली रे तो रिफ्लेक्ट हो रही है और ये वाली रे पास हो रही है। तो ऐसा है कि ये वाला मिरर होता है, ये हाफ पेंटेड होता है, हाफ पेंटेड नहीं होता है। तो नीचे वाला तो मैं पेंट नहीं किया हुआ तो नीचे वाली रे तो सीधी निकल जाती है, ऊपर पेंट किया हुआ है तो ऊपर जो रे गिरती है वो रिफ्लेक्ट हो जाती है। और हम यहाँ से देखते हैं तो हमें क्यू की रेंजिंग रोड भी दिखाई देगी और उसके साथ में हमें पी की रेंजिंग रोड भी दिखाई देगी, और दोनों इस तरीके से स्ट्रेट लाइन में दिखने चाहिए, जैसे यहाँ पे है वैसे ही। अगर ये स्ट्रेट लाइन में नहीं दिख रहे, जैसे कि ये ऐसे दिख रहे हैं, क्यू की रेंजिंग रोड ऐसे दिख रही है, पी की रेंजिंग रोड है वो ऐसे दिख रही है, एक स्ट्रेट लाइन में ना दिखने के बजाय थोड़ा सा डिस्टेंस में दिख रहे हैं, जैसे कि क्यू यहाँ पे दिख रहा है, पी यहाँ पे दिख रहा है। तो इस केस में हमें क्या करना होता है, पी पे जो पर्सन रेंजिंग रोड ले लिए हुए है उसको गाइड करना होता है कि वो लेफ्ट राइट कैसे भी मूव करे, उसको गाइड करेंगे और उसको इस टाइप से उसकी पोजीशन रखे पे उसको शिफ्ट करेंगे कि ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में आ जाए। बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में आ गई, इट मीन्स अब ये वाला एंगल है बिल्कुल परफेक्टली 90 डिग्री है।
क्वेश्चन यहाँ पे क्या क्या बन सकते हैं। एक तो कि दोनों प्लेन मिरर्स का बीच का एंगल कितना होता है, एंगल होता है 45 डिग्री। किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है? प्रिंसिपल पे ये बेस्ड है रिफ्लेक्शन पे, डबल रिफ्लेक्शन। डबल रिफ्लेक्शन क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि जो पी से रे आ रही थी वो रे एक बार यहाँ पे रिफ्लेक्ट हुई और दूसरी बार यहाँ पे रिफ्लेक्ट हुई इस वाले मिरर पे, तो वो दो बार रिफ्लेक्ट होके 90 डिग्री से डेविएट हो गई। तो डबल रिफ्लेक्शन पे बेस्ड है। एंगल होता है वो 45 डिग्री होता है, इसका यूज होता है वो परपेंडिकुलर सेट करने में होता है। और काफी बार ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि इससे हम कितने डिग्री का एंगल सेट कर सकते हैं, और वहां पे ऑप्शन दे दिया जाता है 45 डिग्री, और स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं। 45 डिग्री प्लेन्स के जो प्लेन मिरर्स हैं उनके बीच का एंगल है, बट हम 45 डिग्री से सेट नहीं कर सकते, हम इसे सेट सिर्फ 90 डिग्री कर सकते हैं। और उसका प्रिंसिपल ये है कि इधर से जो रे आ रही है इन दोनों मिरर्स के कारण ये 90 डिग्री से बेंड हो गई, तो अब क्यू से जो रे, रे आ रही है और पी से जो रे आई थी वो डबल डिफ्लेक्ट होने के बाद ये दोनों रे हैं वो सेम ही एक स्ट्रेट लाइन में आ गई, और इसलिए ये हमें दोनों रेंजिंग रोड है वो एक साथ दिखेंगी एक ही वर्टिकल लाइन में। तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा 45 डिग्री। इसने जस्ट प्लेन मिरर्स के बीच का एंगल पूछा है तो हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 38। यहाँ पे पूछा है कि अगर चैन सर्वे में हमें 45 डिग्री का एंगल पे चैन लाइन लेनी है तो हम कौन से इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से ले सकते हैं। ऑप्शन ए में गिवन है ऑप्टिकल स्क्वायर। काफी सारे स्टूडेंट्स ने टॉपिक को डेप्थ में नहीं पढ़ा होता है और जो प्लेन, जो प्लेन मिरर्स के बीच का एंगल 45 डिग्री होता है वो कंफ्यूज होकर इसको 45 डिग्री समझ लेते हैं और गलती कर देते हैं। तो ऐसा नहीं करना है। अगर आपने ऑप्टिकल स्क्वायर डेप्थ में नहीं पढ़ा तो पिछला क्वेश्चन का वीडियो देख लें। फ्रेंच क्रॉस, प्रिज्मेटिक स्क्वायर भी ऑप्टिकल स्क्वायर जैसा ही होता है, ये भी 90 डिग्री का एंगल सेट करने के लिए यूज होता है। ऑप्टिकल स्क्वायर भी 90 डिग्री के लिए होता है। फ्रेंच क्रॉस स्टाफ और ओपन क्रॉस स्टाफ को हम अच्छे से समझते हैं। सर्वे बहुत ही इंटरेस्टिंग और स्कोरिंग सब्जेक्ट है, बट स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम ये आती है कि उन्होंने एक्सपेरिमेंटल वर्क नहीं किया होता फील्ड में, और इसके कारण वो इंस्ट्रूमेंट्स के इतने हैंडी नहीं होते इंस्ट्रूमेंट उनके लिए और समझने में दिक्कत आती है। तो क्रॉस स्टाफ और फ्रेंच क्रॉस स्टाफ को फील्ड में हम कैसे यूज करते हैं वो मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ, आपको अपने आप क्लियर हो जाएगी किससे कितने डिग्री के एंगल पे लाइन सेट कर सकते हैं। ये है ओपन क्रॉस स्टाफ, और यहाँ पे जो आपको ये लाइंस जो दिख रही हैं, ये वाली लाइन जो दिख रही है, ये वाली लाइन जो यहाँ पे है और ये वाली, ये ओपनिंग गिवन है। यहाँ पे ओपनिंग गिवन है, एक स्लिट सा पतला सा स्ट्रिप सा होता है जिसमें ओपनिंग है, और जैसे कि ये ऐसी है ओपनिंग तो इसके बीच में एक थ्रेड सा होता है इस टाइप से।
अब और नीचे से इसको स्टैंड होता है जिसके ऊपर हम फिट कर देते हैं। यहाँ पे इतने चूड़ियां सी ऐसे बनी होती हैं, तो जो स्टैंड होता है इसके ऊपर आप यहाँ पे इसको फिट कर सकते हो। अब जैसे कि ये सर्वे लाइन है और हमें इसके 90 डिग्री पे एंगल सेट करना है, तो क्रॉस स्टाफ की हेल्प से कैसे करेंगे। अब हम मानते हैं कि ये सर्वे लाइन है, तो सबसे पहले तो हम इस स्टाफ को सेट करेंगे कि इसकी ये वाली जो साइड्स हैं दोनों, ये जो लाइन बना रही हैं वो सर्वे लाइन ही हो। तो इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे कोई पर्सन है जो जिसने रेंजिंग रॉड ली हुई है और हम इस क्रॉस स्टाफ को लेफ्ट इधर क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करेंगे जब तक कि इस वाली ओपनिंग से और इस वाली ओपनिंग से हमें ये रेंजिंग रॉड नहीं दिखने लग जाए। और जब ये रेंजिंग रॉड इन दोनों से दिखाई देने लगी और दिखाई भी ऐसे देनी चाहिए कि ये थ्रेड जो है ये उसको बाइसेक्ट कर रहा हो रेंजिंग रॉड को। रेंजिंग रॉड वाले पर्सन की पोजीशन फिक्स है, हमने क्रॉस स्टाफ को रोटेट करना है और इस टाइप से एडजस्ट करना है कि इस ओपनिंग और इस ओपनिंग से ये रेंजिंग रॉड है वो बाइसेक्ट होती हुई दिखाई दे। अब हमारा स्टाफ का अलाइनमेंट हो गया है, सेटअप हो गया है। अब हमें इस दूसरी वाली डायरेक्शन में एक परपेंडिकुलर सेट करना है। ये जो डायरेक्शन है इसमें हमें एक परपेंडिकुलर मार्क करना है और हमें पता है कि अगर कोई इस लाइन से, एक मिनट में थोड़ा सा अच्छे से कर देती हूँ इसको, ये दोनों ओपनिंग जो लाइन बना रही है, ये वाली ओपनिंग और ये वाली ओपनिंग, अगर इसी लाइन के आगे अगर कोई तीसरा पॉइंट होगा तो वो इसके परपेंडिकुलर होगा, क्योंकि ये वाली लाइन है ये परपेंडिकुलर है इस वाली लाइन के, ये तो स्टाफ का सेटअप ही ऐसा है कि 90 डिग्री पे है। तो ये ओपनिंग और ये ओपनिंग मिलके जो लाइन बना रही है, इसी लाइन पे अगर हम थर्ड पॉइंट कोई मार्क कर दें तो वो ऑब्वियसली इसके परपेंडिकुलर होगा। तो क्या होता है, यहाँ पे किसी को हम रेंजिंग रॉड देके यहाँ पे खड़ा करते हैं। अब हमें स्टाफ की पोजीशन फिक्स रखनी है, स्टाफ सेट हो चुका है, इसको नहीं हिलाना है, इस पर्सन को हमें शिफ्ट कराना है। तो इस पर्सन को हम लेफ्ट राइट इधर दोनों साइड शिफ्ट कराएंगे और इस टाइप से इसकी पोजीशन फिक्स करेंगे कि इस ओपनिंग से हमें अगेन थ्रेड से वो रेंजिंग रॉड बाइसेक्ट होती हुई दिखाई दे। तो अब ये पोजीशन हमें मिल गई। अब यहाँ से इस पॉइंट से हम लेके ये लाइन मार्क कर सकते हैं और ये लाइन जो होगी वो परपेंडिकुलर होगी। ये होता है ओपन क्रॉस स्टाफ से। फ्रेंच क्रॉस स्टाफ में ओपनिंग होती है वो कुछ ज्यादा दी हुई होती है। यहाँ पे यहाँ पे 90 डिग्री पे तो ओपनिंग दी ही है ये वाली, इसके अलावा यहाँ पे भी ओपनिंग दी हुई है बीच में, यहाँ पे ओपनिंग है, यहाँ पे ओपनिंग है, यहाँ पे ओपनिंग है और यहाँ पे ओपनिंग है। और फॉर एग्जाम्पल ये सर्वे लाइन है, तो पहले तो हम स्टाफ को इस, इसको फ्रेंच क्रॉस स्टाफ है उसको इस टाइप से अलाइन करेंगे।
कि ये जो ओपनिंग है यहाँ वाली और यहाँ वाली ओपनिंग, इनके ये अलाइन हो जाए इस स्ट्रेट लाइन के अलोंग जो मेन सर्वे लाइन है। अब अगर 90 डिग्री का हमें यूज करना है तो हम ये वाली और ये वाली ओपनिंग यूज करेंगे, बट अगर हमें 45 डिग्री का एंगल बनाना है तो हम क्या कर सकते हैं, जैसे कि इधर की साइड में जो ये इधर वाली साइड है राइट साइड, इसमें हमें एक एंगल बनाना है 45 डिग्री पे, एक दूसरी चैन लाइन यहाँ पे हमें मार्क करनी है। तो हमने इस वाली ओपनिंग जो है, ये वाली ओपनिंग और ये वाली ओपनिंग, ये एक सीध में होंगे, एक लाइन में होंगे बिल्कुल। तो हम यहाँ से जाके देखेंगे और हम एक रेंजिंग रोड सेट करवाएंगे जो इस वाली ओपनिंग और इस वाली ओपनिंग के सीध में यहाँ पे हो। अब ये एंगल कितना हो गया, 45 डिग्री। तो इस तरीके से फ्रेंच क्रॉस स्टाफ में ओपनिंग ज्यादा है, ऑक्टागोनल शेप का होता है ये, और इससे 45 डिग्री और 90 डिग्री दोनों ही एंगल हम यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, French cross staff. Next question है 39। यहाँ पे पूछा है कि अगर हमें ऑफसेट सेट कर रहे हैं वो अगर राइट हैंड साइड में है चैन लाइन के, तो हम ऑप्टिकल स्क्वायर को कौन से हैंड में और कौन सी पोजीशन पे पकड़ेंगे। तो एक तो ऑप्टिकल स्क्वायर को हम हमेशा अपराइट पोजीशन में इसको सीधा ही पकड़ते हैं, और दूसरा इसको किसी स्टैंड पे नहीं रखा जाता, इसको हाथ में पकड़ा जाता है। तो अब जैसे कि ये सर्वे लाइन है, ये ऑप्टिकल स्क्वायर है, और ये कोई पर्सन यहाँ पे है जिसको ऑप्टिकल स्क्वायर का यूज करते हुए एक परपेंडिकुलर सेट करना है, और परपेंडिकुलर सेट करना है राइट हैंड साइड में, मतलब इधर की साइड एक ऐसे परपेंडिकुलर सेट करना है। तो ये लेफ्ट हैंड में पकड़े या राइट हैंड में पकड़े। अब राइट हैंड में कोई पर्सन है रेंजिंग रोड लिए हुए और इसको ऑप्टिकल स्क्वायर में देखते हुए इस पर्सन को गाइड करना है कि लेफ्ट राइट किधर मूव होके उसको वो बिल्कुल 90 डिग्री पे आ जाए। तो इसको ये वाला हैंड फ्री चाहिए, क्योंकि सर्वे में हम साइंस का यूज करते हैं, जो पर्सन है वो रेंजिंग रोड जिसने ली हुई है वो भी वो बहुत दूर हो तो आवाज नहीं जाएगी, तो हम साइंस का यूज करते हैं, जैसे हाथ को आगे कर रहे हो मतलब आगे की साइड आना है, पीछे कर रहे हो पीछे की साइड आना है। तो ये वाला हैंड हमें फ्री चाहिए, तो हम ऑप्टिकल स्क्वायर को इस वाले हैंड में पकड़ते हैं। तो अगर राइट हैंड साइड में परपेंडिकुलर सेट कर रहे हैं तो लेफ्ट हैंड साइड में पकड़ेंगे, अगर लेफ्ट हैंड साइड में परपेंडिकुलर सेट कर रहे हैं तो हमें ये हाथ फ्री चाहिए ताकि इस हाथ से हम इस पर्सन को गाइड कर सकें, इधर जो पर्सन है रेंजिंग रोड लेके खड़ा हुआ है, तो इसलिए फिर हम इसको लेफ्ट हैंड में पकड़ते हैं। तो अपोजिट होता है, अगर लेफ्ट हैंड में मार्क कर रहे हैं तो लेफ्ट हैंड में ऑब्वियसली पर्सन होगा रेंजिंग रोड लेके कोई, हमें उसको गाइड करना है तो लेफ्ट हैंड हमें फ्री चाहिए तो राइट हैंड में पकड़ेंगे, और इसका वाइस वर्सा भी होगा। तो अपराइट पोजीशन में और राइट हैंड के लिए लेफ्ट हैंड में, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है क्वेश्चन 40।
फोर्टी में पूछा है कि कोई चैन लाइन है जो कि नॉर्थ साउथ के अलोंग है और हमें उससे परपेंडिकुलर सेट करने हैं, वो ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में करते हैं ऑब्वियसली ऑफसेट लेने के लिए। तो पूछा है कि ईस्ट वेस्ट ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन है वो स्लोपिंग है, तो क्या हम यहाँ पे ऑफसेट ले सकते हैं, एक साइड में ले सकते हैं, दोनों साइड में ले सकते हैं। तो अगर स्लोपिंग है मतलब कुछ ऐसा होगा, तो स्लोपिंग में भी हम चैन से डिस्टेंस मेजर कर सकते हैं। तो स्लोपिंग में ऑफसेट लेने में कोई दिक्कत नहीं है, चैनिंग हम ऑफसेट लेने के लिए, डिस्टेंस मेजर करने के लिए चैन यूज करके ऑफसेट मेजर कर सकते हैं स्लोपिंग में भी। अगर हमें ज्यादा एक्यूरेसी चाहिए तो ऑब्वियसली हम करेक्शन अप्लाई कर सकते हैं वहां पे। तो स्लोप कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है ऑफसेट के लिए, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा, वो आ जाएगा option D, it is possible to set offset correctly और बोथ साइड, दोनों साइड में हम कर सकते हैं। नेक्स्ट है फोर्टी वन। क्वेश्चन फोर्टी वन में पूछा है कि जो परपेंडिकुलर ऑफसेट हम सेट करते हैं, जैसे कि ये सर्वे लाइन है और इसके हम परपेंडिकुलर सेट कर रहे हैं यहाँ पे, तो हम इसको आई से भी जज कर सकते हैं अगर लेंथ ऑफ ऑफसेट कितना होगा। तो लेंथ ऑफ ऑफसेट के अकॉर्डिंग ऑफसेट को टू टाइप्स में डिवाइड किया हुआ है। अगर 15 मीटर से कम है तो शॉर्ट ऑफसेट है, और एक शॉर्ट ऑफसेट को हम आई जजमेंट से भी परपेंडिकुलरली डिसाइड कर सकते हैं कि परपेंडिकुलर है या नहीं। दूसरा होता है लॉन्ग ऑफसेट। लॉन्ग ऑफसेट वो है कि जो कि 15 मीटर से ज्यादा जिसकी लेंथ है वो लॉन्ग ऑफसेट है, इसको हम आई से जजमेंट करके परपेंडिकुलरिटी इसकी चेक नहीं कर सकते। यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है फाइव, टेन, फिफ्टीन और ट्वेंटी। आंसर के में आंसर गिवन है वो ऑप्शन सी है, बट 15 मीटर से कम या 15 मीटर सबको ही हम आई से जज कर सकते हैं, तो 10 मीटर और 5 मीटर भी इस हिसाब से सही होने चाहिए। तो मिस्टेक यहाँ पे ये है, length of the offset is less than आना चाहिए, यहाँ पे लेस देन 15 मीटर है, लेस देन होगा तो फिर आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा। अभी देखें तो ए बी और सी तीनों ही सही है, 15 मीटर को जज कर सकते हैं तो ऑब्वियसली 5 और 10 मीटर को भी कर सकते हैं। तो ये करेक्शन करने के बाद आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 42। यहाँ पे पूछा है कि ऑप्टिकल स्क्वायर जो होता है वो कौन से प्रिंसिपल पे बना होता है, ऑप्टिक्स के कौन से प्रिंसिपल पे बना होता है। तो इसका आंसर होगा डबल रिफ्लेक्शन, ऑप्शन डी। और डिटेल में समझने के लिए आप क्वेश्चन नंबर 37 में जा सकते हो, वहां पे मैंने ऑप्टिकल स्क्वायर से रिलेटेड सारी थ्योरी जो भी है वो एक्सप्लेन की हुई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 43। यहाँ पे एक फिगर में ये एक सिंबल गिवन है और पूछा है कि किसका साइन है। तो यहाँ पे नीचे से कोई वाटर बॉडी जा रही है, ये वाटर बॉडी का साइन है, कैलान, कैनाल या रिवर, और ये साइन होता है ये रोड का होता है। तो यहाँ पे अगर ये दोनों जहाँ पे मिल रहे हैं उस जंक्शन पे अगर हम देखें तो यहाँ पे हमें रोड दिखाई दे रहा है, इट मीन्स रोड ऊपर है और जो वाटर बॉडी है वो नीचे है। तो हमने ब्रिज बनाया है वाटर बॉडी को क्रॉस करने के लिए। तो एक तो रोड है ऊपर, तो रोड ब्रिज। दूसरा यहाँ पे रेलवे ब्रिज भी ऑप्शन गिवन है, बट रेलवे में जो सिंबल होता है, रेलवे का कुछ ऐसा सिंबल होता है, ऐसे ब्लॉक्स बनाए हुए होते हैं, तो ये सिंबल होता है। सिंगल लाइन होती है तो हम ऐसे शो कर देते हैं, अगर डबल लाइन है तो कुछ इस तरीके से शो करते हैं। तो ये रोड का सिंबल है और ब्रिज है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 44। क्वेश्चन 44 में पूछा है कि जो साइन गिवन है वो किसका है, बट यहाँ पे मेरे पास जो बुक है उसमें वो साइन ही मिसिंग है, तो इसका आंसर गिवन है वो टेम्पल है, तो मैं टेम्पल का साइन आपको बना के दिखा देती हूँ। तो ऐसा होता है कुछ टेम्पल का साइन, और उसको आइडेंटिफाई करने के लिए आप किसी हिंट का यूज कर सकते हो कि उसके ऊपर ये ट्रायंगुलर जो आपने देखे होगा मंदिर के ऊपर जो ध्वज लगा होता है, तो वो ऐसे ट्रायंगुलर सा करके हम दिखाते हैं। इसकी जगह अगर यहाँ पे चर्च होता तो यहाँ पे क्रॉस वाला साइन होता टॉप पे बना हुआ, तो इससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। आंसर है वो ऑप्शन ए है यहाँ पे। नेक्स्ट है क्वेश्चन 45। 45 में आ, ये फिगर 4.2 में जो फिगर गिवन है इसके लिए पूछा है कि ये किसका साइन है। तो आपने फोकस इस पे करना है, ये तो पता है आपको रेलवे लाइन जा रही है और ये पता है इधर से कोई रोड जा रही है। फोकस इस पे करना है कि यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, रेलवे लाइन दिखाई दे रही है कि रोड दिखाई दे रही है, क्योंकि जो ऊपर होगा वो ही दिखाई देगा। तो यहाँ पे हमें रोड दिखाई दे रही है, इट मीन्स रोड है वो ऊपर है, तो कोई ब्रिज है जिसमें कि जो रेलवे लाइन है वो नीचे है, रोड है वो ऊपर है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए की रेलवे है that is below the road, option A. Again 46 में पूछा है कि ये 4.3 फिगर है, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखो तो इस वाले पॉइंट पे जहाँ पे ये दोनों मिल रहे हैं वहां पे हमें रेलवे लाइन दिखाई दे रही है, इट मीन्स रेलवे लाइन है वो ऊपर है, क्योंकि ये टॉप व्यू होता है, हम ऊपर से देखेंगे तो जो ऊपर है वो दिखाई देगा हमें, नीचे है वो छुप जाएगा। तो रेलवे लाइन हमें दिखाई दे रही है, रोड यहाँ पे नहीं दिखाई दे रही है। तो इट मीन्स यहाँ पे क्या होगा, जो बिलो है वो रोड होगा, तो आंसर हो जाएगा option B, a bridge carrying road below railway, क्योंकि रोड नीचे है तो रोड नहीं दिखाई दे रहा है, रेलवे लाइन दिखाई दे रहा है, तो ऑप्शन बी है वो यहाँ पे आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 47। यहाँ पे अगेन किसी साइन के बारे में पूछा है और वो साइन मेरे पास जो बुक का एडिशन है उसमें मिसिंग है, तो मैं आपको सिंबल शो कर देती हूँ जो यहाँ पे गिवन है। टेम्पल और चर्च को हम क्वेश्चन नंबर 44 में देख चुके हैं कैसा सिंबल होता है। मॉस्क्यू और ईदगाह है, ये दोनों ही इस्लामिक स्ट्रक्चर है, बट डिफरेंस इतना सा होता है कि मॉस्क्यू है वो कोई छोटी बिल्डिंग है जहाँ पे डेली रूटीन में लोग नमाज पढ़ते हैं। ईदगाह है वो कुछ बड़ा स्ट्रक्चर होता है जहाँ पे किसी ओकेजनली अगर बड़ी गैदरिंग होनी है तो फिर ईदगाह में होती है। तो दोनों के सिंबल जो होते हैं वो कुछ ऐसे होते हैं, मस्जिद में बीच में एक गुंबद जैसा स्ट्रक्चर होता है और साइड में दो पिलर्स उठाए होते हैं। ईदगाह में क्या होता है, इसकी छत होती है वो फ्लैट होती है, बस साइड में दो पिलर लगे हुए हैं दोनों साइड। तो ये ईदगाह का सिंबल हो गया, ये मॉस्क्यू का सिंबल हो गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 48। यहाँ पे पूछा है कि कोई वो सरफेस जिसका एलिवेशन जीरो है वो अर्थ की सरफेस के अराउंड है और इरेगुलर और कर्व्ड है तो उसको क्या बोलेंगे। तो हम सारे ऑप्शंस को वन बाय वन डिस्कस करते हैं। फर्स्ट है मीन सी लेवल। जैसे नाम से ही पता चल रहा है मीन मतलब हम यहाँ पे एवरेज लेते हैं। किसी एक पर्टिकुलर प्लेस का अगर हमें मीन सी लेवल निकालना है तो उसका हम 19 ईयर्स का डेटा लेके उसका एवरेज निकाल, और जो एक पर्टिकुलर ईयर का डेटा होता है वो भी डिफरेंट स्टेजेस ऑफ टाइड्स का एवरेज होता है, क्योंकि एक साल में पूरे में सेम नहीं रहता, वाटर लेवल टाइड्स के कारण वाटर लेवल चेंज होता रहता है। तो एक ईयर का हम पहले एवरेज निकालेंगे, ऐसे करके 19 ईयर्स का एवरेज निकालेंगे, फिर उनका मीन निकालेंगे। और इसका सर्वे में हम मोस्टली जो यूज करते हैं वो इसको एज ए डेटम ही हम यूज करते हैं, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। सी में बोला है लेवल सरफेस, कोई भी वो कर्व्ड सरफेस जो हर एक पॉइंट पे डायरेक्शन ऑफ ग्रेविटी के परपेंडिकुलर है। जैसे कि ये पॉइंट हम लें तो इसमें डायरेक्शन ऑफ ग्रेविटी होगी, ये ये अर्थ है नीचे वाला, और अर्थ से कुछ हाइट पे हमने एक लेवल सरफेस मार्क की है। तो यहाँ पे अगर हम परपेंडिकुलर बना रहे हैं तो ये ये डायरेक्शन होगी उसकी, और ये लाइन है ये ग्रेविटी को शो कर रही है, और ये एंगल यहाँ पे होगा, ये 90 डिग्री होगा। अगर ये अर्थ सरफेस के अलोंग इस टाइप से कर्व्ड है तो हर एक जगह ये वाला एंगल होगा, ये 90 डिग्री होगा, और ये लेवल सरफेस है। तो लेवल सरफेस का जीरो एलिवेशन होना रिक्वायर्ड नहीं है, ये भी कर्व्ड सरफेस होती है, बट इसका जीरो एलिवेशन वैसा जरूरी नहीं है, ये भी लेवल सरफेस है। अर्थ सरफेस से थोड़ा कुछ और ऊपर अगर ऐसे एक लाइन मार्क कर दें तो वो भी लेवल सरफेस है। बी में है जियोइड सरफेस। जियोइड सरफेस वो सरफेस होती है जो कि इरेगुलर है, अराउंड द अर्थ है और जीरो एलिवेशन। अगर ये अर्थ सरफेस है और उसके अलोंग में इसी टाइप से अगर एक लाइन मार्क करूँ, एक सरफेस मार्क करूँ सॉरी, तो ये होगी, ये जियोइड सरफेस होगी। इरेगुलर इसलिए है क्योंकि अर्थ सरफेस है वो बिल्कुल फ्लैट नहीं है, तो इसलिए जीरो एलिवेशन वाली जो कर्व्ड सरफेस होगी वो इरेगुलर होगी। और हॉरिजॉन्टल सरफेस तो आपको पता ही है, कोई वो भी एक सरफेस जो कि फ्लैट है, प्लेन सरफेस, और जो परपेंडिकुलर है ग्रेविटी की डायरेक्शन की, वो हॉरिजॉन्टल सरफेस होती है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जीरो एलिवेशन यहाँ पे आ रहा है इसलिए जियोइड सरफेस होगा। नेक्स्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 49, यहाँ पे कि एक टाइप ऑफ लेवलिंग के बारे में पूछा गया है। तो पहले जो ऑप्शन है हम उनको डिस्कस करते हैं। फर्स्ट है लेवलिंग। लेवलिंग सर्वे की वो ब्रांच है जिसमें कि कुछ गिवन पॉइंट्स होते हैं और हम उनका रिड्यूस लेवल निकालते हैं। रिड्यूस लेवल को सिंपल लैंग्वेज में समझें तो कोई डेटम होता है, उस डेटम से के रिस्पेक्ट में वो पॉइंट कितना हाइट पे है उसको हम बोलते हैं रिड्यूस लेवल। बी है सिंपल लेवलिंग, जहाँ पे कोई पॉइंट होता है जिसका आरएल हमें पता है और उस पॉइंट की आरएल की हेल्प से हम बाकी पॉइंट्स का आरएल भी निकालते हैं, इसको बोला जाता है सिंपल लेवलिंग। थर्ड है डिफरेंशियल लेवलिंग। यहाँ पे हम आरएल नहीं निकालते, हम जस्ट एलिवेशंस में डिफरेंस निकालते हैं। जैसे कि एक पॉइंट पी है और दूसरा पॉइंट है उससे काफी डिस्टेंस पे होता है, मोस्टली ये ज्यादा डिस्टेंस होती है इनके बीच की। दूसरा पॉइंट है क्यू और इस टाइप से ये पॉइंट क्यू है यहाँ पे, और हमें इन दोनों का लेवल में डिफरेंस निकालना है। तो ये होता है डिफरेंशियल लेवलिंग। इसको फ्लाई लेवलिंग भी बोला जाता है। फ्लाई लेवलिंग इसको इसलिए बोला जाता है क्योंकि हमें बीच में किसी पॉइंट का आरएल देने की जरूरत नहीं है, हमें इंस्ट्रूमेंट को शिफ्ट करना होता है काफी बार। जैसे कि यहाँ पे अगर आप इंस्ट्रूमेंट रख रहे हो तो पी तो विजिबल है बट क्यू यहाँ से विजिबल नहीं होगा, तो उस केस में हमें इंस्ट्रूमेंट को बीच में शिफ्ट करना पड़ सकता है। और जहाँ इंस्ट्रूमेंट को हम शिफ्ट कर रहे हैं वहां पे हमें एक एक्स्ट्रा रीडिंग लेनी होती है। जैसे कि यहाँ से हम इसको यहाँ शिफ्ट कर रहे हैं तो हमें एक ऐसा पॉइंट चाहिए होगा जो यहाँ से भी विजिबल हो और यहाँ से भी विजिबल हो। जैसे कि हमने यहाँ की रीडिंग ले ली, बस इस पॉइंट का हमें कुछ भी कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। ये पॉइंट हमने इसलिए लिया है कि हम अपना इंस्ट्रूमेंट शिफ्ट कर पाए और दूसरे पॉइंट पे हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट हमें पता चल पाए, तो इसलिए फ्लाई लेवलिंग बोलते हैं कि बस। और ये ऐसे पॉइंट हमें मिनिमम लेने होते हैं, अगर विजिबल है तो डायरेक्टली हम ले लेंगे, अगर नहीं है तो कम से कम हम ऐसे पॉइंट्स लेंगे ताकि अपना काम है वो कम से कम हो। तो ये होता है डिफरेंशियल लेवलिंग या फ्लाई लेवलिंग। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे ये रखना है कि एलिवेशन में डिफरेंस निकालते हैं, आरएल नहीं निकालते हैं। ऑप्शन डी में है लॉन्गिट्यूडनल लेवलिंग, जिसको प्रोफाइल लेवलिंग भी बोला जाता है। मोस्टली ये रोड के लिए या फिर रेलवे वगैरह के लिए किया जाता है। प्रोफाइल लेवलिंग इसको इसलिए बोलते हैं कि इससे हम प्रोफाइल पता कर सकते हैं। लॉन्गिट्यूडनल लेवलिंग इसलिए कि ये लेंथ के लॉन्ग होता है। जैसे कि ये कोई रोड है तो इनके जो ये रोड की विड्थ है, तो जो सेंटर पॉइंट है, जैसे इस विड्थ का ए है, यहाँ पे बी है, यहाँ पे सी है, इन सेंटर पॉइंट्स का हम आरएल निकालते हैं। ये रोड का प्लान है, तो अभी यहाँ से देखने में हमें नहीं पता चल रहा है कि कहाँ पे रोड पे अप स्लोप है, कहाँ पे डाउन स्लोप है। तो अगर ए बी सी का हम आरएल निकाल लें, जैसे इसका आया 105, ये आया 100, ये आया 85, तो हम इसको ग्राफ में प्लॉट करके इसका प्रोफाइल पता कर सकते हैं। जैसे कि यह हो गया 105, ए यहाँ आ गया, ये कोई डेटम है, ये है हंड्रेड पे, तो जैसे कि यहाँ आ गया। अगला है एटी फाइव, तो ये यहाँ आ गया। तो हमें पता चल रहा है कि यहाँ पे डाउन स्लोप है, यहाँ पे और ज्यादा स्टीप डाउन स्लोप है। अगर डिस्टेंस सेम है ए बी और सी के बीच की, तो इस टाइप से हम प्रोफाइल पता कर सकते हैं। तो ये होते हैं लॉन्गिट्यूडनल लेवलिंग या प्रोफाइल लेवलिंग। क्वेश्चन में हमने क्या पूछा है हमसे कि डिफरेंस इन एलिवेशन निकाल रहे हैं हम between two points on the earth surface. तो डिफरेंस इन एलिवेशन हम डिफरेंशियल लेवलिंग में निकालते हैं, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। फिफ्टी को समझने के लिए पहले हमें मैकेनिज्म समझना होगा कि टेलीस्कोप के अंदर क्या-क्या होता है अंदर इसमें कंपोनेंट्स। तो जैसे कि ये टेलीस्कोप है, यहाँ पे आंख रख के हम इसकी रीडिंग वगैरह लेते हैं। तो एक लेंस तो बिल्कुल आंख के पास में लगा होता है जिसको बोला जाता है आई पीस। दूसरा इसके दूसरे वाले एंड पे लगा होता है। आंख की पोजीशन यहाँ पे होगी, ऑब्जेक्ट होगा वो इधर की साइड होगा। तो जो आंख के पास वाला लेंस है वो आई पीस हो गया, जो ऑब्जेक्ट की साइड वाला लेंस है वो ऑब्जेक्टिव या ऑब्जेक्ट लेंस हो गया। इसके बाद आई पीस के जस्ट सामने क्रॉस हेयर्स होते हैं, तो ये जो है ये क्रॉस हेयर्स है, ये आई पीस के जस्ट सामने होते हैं। क्यों होते हैं हम ये आगे समझेंगे। और ये कुछ ऐसे दिखाई देते हैं, अगर यहाँ से हम देखते हैं तो कुछ ऐसे क्रॉस हेयर्स यहाँ पे दो होते हैं थ्रेड जैसे, जो 90 डिग्री पे हैं। लेवलिंग का बेसिक हमारा प्रिंसिपल होता है कि अगर हमारा जो लाइन ऑफ साइट है, लाइन ऑफ साइट होती है क्रॉस हेयर का सेंटर और ऑब्जेक्टिव का सेंटर, क्रॉस हेयर का सेंटर और ऑब्जेक्टिव का सेंटर को मिलाने वाली जो लाइन होती है वो लाइन ऑफ साइट या फिर उसको लाइन ऑफ कोलिमिनेशन भी बोला जाता है। इस बुक में पता नहीं क्यों इस जिसने लाइन ऑफ साइट और लाइन ऑफ कोलिमिनेशन वो अलग अलग कंसिडर किया हुआ है, इसलिए ऑप्शन भी इसने इस टाइप से दिए हुए कि लाइन ऑफ साइट भी आपको ऑप्शन में मिलेगा, कोलिमेशन भी मिलेगा। बट बुक्स में जो गिवन है लेवल के रिगार्डिंग भी और थियोडोलाइट के रिगार्डिंग दोनों के में जो टेलीस्कोप है उसके रिगार्डिंग लाइन ऑफ साइट और लाइन ऑफ कोलिमेशन सेम ही है। और ये वो लाइन है जो कि क्रॉस हेयर के सेंटर से ऑब्जेक्टिव वाला लेंस है उसके सेंटर से पास होती है। तो लाइन ऑफ साइट हॉरिजॉन्टल होनी चाहिए हमारी, और ये हॉरिजॉन्टल तब होती है जब बबल जो है लेवल ट्यूब में वो सेंटर पे हो। लेवल ट्यूब में एक बबल होता है तो हम उसका सेट करते हैं सबसे पहले, तो हम उसको सेंटर में लेके आते हैं। इट मीन्स सेंटर पे आ गया, अब लाइन ऑफ साइट हॉरिजॉन्टल है, अब हम उसको फर्दर प्रोसीड करके जो भी हमें उसमें रिड्यूस लेवल वगैरह निकालने हैं वो निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे आंसर ऑप्शन सी और ऑप्शन ए दोनों ही होने चाहिए। और ये बेसिक प्रिंसिपल है लेवलिंग का कि लाइन ऑफ साइट है वो हॉरिजॉन्टल होना चाहिए लेवल लेवल में।
लेवल यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट को बोला है, जो हम डम्पी लेवल और ऑटो लेवल वगैरह होते हैं उनको लेवल बोला जा रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे ए और सी दोनों ऑप्शन ही करेक्ट होने चाहिए। एक्सिस ऑफ द टेलीस्कोप को भी समझ लेते हैं। एक्सिस ऑफ द टेलीस्कोप में होता है ये सेंटर और ये सेंटर, इनको मिलाने वाली लाइन, दोनों जो लेंस है उनके सेंटर को मिलाने वाली जो लाइन होती है वो एक्सिस ऑफ द टेलीस्कोप होती है। हमारा पर्पज लाइन ऑफ साइट को हॉरिजॉन्टल करना है, एक्सिस ऑफ टेलीस्कोप को हॉरिजॉन्टल करना नहीं है यहाँ पे। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए और ऑप्शन सी। तो आज के लेक्चर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।